हाय फ्रेंड, कैसे हो? आज हम चने छोले बनाने का तरीका घर पर ही बहुत आसान तरीके से बनाने का तरीका बताएँगे। आप इसे नन, पूरी या फिर Chole Bhature के साथ भी खा सकते हो। इसे आसान तरीका घर पर ही बनाने का बताएँगे। हमने छोले चने आधा केजी ले ली है। इसे काबुली चना भी बोला जाता है। आप अपने भाषा के ही अनुसार यूज़ करें। छोले चने मसाला छोला भी बोला जाता है। हमने आधा केजी ले ली है। इसे पूरी अच्छी तरीके से बारह घंटा या आप आठ घंटा भी भिगो कर ले सकते हो। और जल्दबाजी में तो आप चार घंटा गर्म पानी करके डाल दें और चार घंटा भिगो कर भी ले सकते हो। हमने पूरी अच्छी तरीके से दो गिलास पानी डालकर बारह घंटा भिगो कर ले ली है। अब एक प्रेशर कुकर में एक चम्मच सरसों का तेल डालकर प्रेशर कुकर में पूरे फैलाकर छोले चने डालकर अब उसमें एक चम्मच नमक और दो गिलास पानी छोले चने में उबाल, उबालने के लिए हमने डाल दी है। अब प्रेशर कुकर का कवर लगा देंगे और दो सीटी आने तक इसे मीडियम लो फ्लेम पर इंडक्शन पर दो सीटी लगाकर ले लेंगे। हमने दो सीटी प्रेशर कुकर में लगाकर ले ली है। ये पूरी अच्छी तरीके से दो सीटी हमने लगाकर ले ली है। अब छोले चने हो गई है। अब इसे ठंडा होने के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम फिर छोले चने को चेक करेंगे। अब ठंडा हो गई है। अब इसे दबाकर चेक कर लेंगे। पूरी अच्छी तरह से छोले चने हो गई है। अब इसे बनाने का प्रोसेस में चलते हैं। हमने छोले चने का कुछ छोले चने का हम पेस्ट बना लेंगे ताकि छोले चने में डालेंगे तो गाढ़ी सी दिखे। आप चाहे तो उबाले हुए आलू भी मिक्स कर सकते हो। हमने छोले चने का पेस्ट बना ली है। अब इसे मिक्स करने के लिए छोले चने में चार बड़े साइज़ का प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक और दो टमाटर और हरी धनिया। हमने टमाटर, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना लेंगे और एक बड़े साइज़ का प्याज डालकर इसे पेस्ट बना लेंगे और धनिया के हम बाद में यूज़ करेंगे। हमने बड़े एक मिक्सर जार में अब टमाटर को कट करके ले ली है और ये आठ दस लहसुन का कली और अदरक आधा पिंच, चार हरी मिर्च, आप चाहे तो सूखी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो और एक बड़े साइज़ का प्याज कट करके हमने पेस्ट बना लेंगे। हमने पेस्ट बना ली है। अब इसे एक एक कटोरी में सभी पेस्ट को निकाल देंगे और सूखे मसाले ऐड करेंगे। हल्दी एक छोटी चम्मच, स्वाद अनुसार नमक और जीरा मरीच धनिया का मिक्स पाउडर, ये छोले मसाले एक चम्मच। आप चाहे तो सब्जी मसाले भी ऐड कर सकते हो। अब हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हाई गरम कढ़ाई में हमें सरसों का तेल बड़े पाँच चम्मच हमने डाल दी है। अब सरसों का तेल हाई गरम हो गई है। अब हम एक तेज पत्ता और एक चम्मच जीरा, एक पिंच हींग और कढ़ी का पत्ता और ये प्याज, इसे सुनहरे होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज को चलाते हुए फ्राई करना है। अब प्याज को चलाते हुए हमने सुनहरे होने तक अच्छी तरह से फ्राई कर ली है। अब हम टमाटर का पेस्ट बनाकर रखे थे, वो डाल देंगे और इसे तब तक चलाते रहेंगे, चलाकर भूनना है जब तक टमाटर का पेस्ट मसाले अच्छी तरह से ना भून जाए और तेल अलग होने लगे, तब तक इसे भूनते रहना है। मसाले पूरी अच्छी तरह से भून गई है। अब हम छोले चने पानी के में उबालते ही साथ ही डाल देंगे, पानी के साथ ही डाल देंगे। अब इसे चलाते रहना है। अब इसमें छोले चने का पेस्ट भी डाल देंगे। अब इसे पानी डालने का ज़रूरत नहीं है। अगर आप पानी नहीं डाल रहे तो एक गिलास ग्रेवी आप अपने अनुसार रख सकते हो। अब इसे चलाते रहना है। छोले चने को पाँच मिनट हमने हाई फ्लेम पर भूंज ली है। अब हम इसमें कस्तूरी मेथी एक चम्मच डाल दी है और इसे हाई फ्लेम पर दो मिनट चलाते रहेंगे। उसके बाद हमने धनिया का पत्ती, हरी धनिया का पत्ती डालकर इसे दो तीन मिनट और उबाल आने देंगे छोले में। छोले हो गई है। अब इसमें एक उबाल भी आ गई है पूरी अच्छी तरीके से। अब इसे चला देंगे फिर से। आप अपने अनुसार ग्रेवी रखें। छोले चने हो गई है। अगर छोले चने बनाने का तरीका अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर और अपना राय कमेंट बॉक्स में लिखना। पहली बार अगर वीडियो देख रहे हो तो बेल आइकन दबा दे ताकि वीडियो डाले तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले
सबसे पहले आपको मिले। और इसी तरह से छोले चने का वीडियो अलग अलग तरीके से बताते रहेंगे।